Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूँ Saloni Rajput, आपकी Maths Expert और आज हम पढ़ने जा रहे हैं Factorization Using Identities. इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी NCIT के Example No. 6 जो की गिवन है पेज No. 221 पर. इन Examples के थुरू हम बहुत अच्छे से Practice करने की कोशिश कर रहे हैं Factorization Using Identities वाले पार्ट को यानि की Identities का यूज करके हम कैसे किसी गिवन एक्स्प्रेशन को Factorize कर सकते हैं बहुत ही इजीली वही चीज हमको देखनी है पिछले दो Lectures में भी हमने यही चीज पढ़ी थी आज भी हमारा ये Examples चल रहे हैं तो आये देख लेते हैं कैसे Solve होगा Question और क्या दिया है Question में दिया है Factorize 49p²-36 यानि 49p²-36 को Factorize करना है तो ऐसा लग रहे हैं सिर्फ दो ही Terms है तो हमने कौन-कौन सी Identities अच्छली पढ़ी है जिससे हमें यूज करके Factorization कर सकते हैं तो देखिए हमने पढ़ा है एक Identity A plus B क्या Whole Square इसको कैसे लिख सकते हैं A square plus 2AB plus B square के फॉर्म में Right Next Identity हमने पढ़ी है A minus B का Whole Square इसको लिख सकते हैं हम A square minus 2AB plus B square के फॉर्म में Right तीसरी Identity पढ़ी है हमने A plus B और A minus B के फॉर्म में इसको कैसे लिख सकते हैं हम A का square minus B का square तो इन तीनों identities में से आप बताइए में को कि कौन सी identity का यूज करकर हम इस question को कर सकते हैं solve तो देखिए question दिया है एक number minus दूसरा number तो ऐसा कहां दिख रहा है आपको यहां तो तीन तीन terms है इसमें सिर्फ दो ही term है और दो term आते हैं तीसरी identity में एक number minus दूसरा number लेकिन वो जो numbers minus हो रहे हैं वो square numbers होना चाहिए यानि कि perfect square होना चाहिए तो हमें कहीं ना कहीं से इस identity का use करना है तो हम अपने number को कैसा बनाए A ka square minus B ka square के form में. यानि कि हमें इसको perfect square के form में लिखना है तो देखो 36 को आप किस का square लिख सकते हो? 6 का whole square तो यह तो बन गया perfect square फिर 49P square को आप किस का square लिख सकते हो? 49 को 7 और P square को P तो 7P का whole square हो जाएगा के नहीं होगा? है ना तो 49p square पूरे को हमने 7p का whole square लग दिया, बीच में minus है, अब क्या करें हम, हम consider कर लें, कि 7p को हम क्या मान ले, a मान ले, है न, let 7p is equal to a, and 6 is equal to b, 7p को a माने, 6 को b माने, तो हम यहां क्या लिख सकते हैं, यह हो जाएगा, a square minus b square, and since a square minus b square का के बराबर होता है, यह चीज इस पूरे के बराबर होती है, that is a plus b into a minus b, तो इस फॉर्म में हम आसर लिख देंगे, तो a की value क्या है, 7p, b की value है 6, तो यह क्या हो जाएगा, 7p plus 6 एक bracket में, और 7p minus 6 दूसरे bracket में, आया समझ में, बस यही आपका final answer हो जाएगा, तो इ जादा easy है, यानि कि कोई भी आपको expression दिया है, उस expression को आप whole square के form में convert करें, perfect square में, वो minus में है, तो एक a का square हो जाएगा, एक b का square हो जाएगा, वो बराबर होता है, a plus b into a minus b के value put करके answer मिल जाएगा, देखें, कुछ और भी question मैं, एक और बता देती हूँ आपको, और question आ सकता है, आपको normal सा कुछ numbers भी दे सकते हैं, है ना, कैसा number दे देंगे, जैसे की आपको दे देंगे, 99 का whole square, 99 का अगर whole square दे दिया आपको, तो अभी हाँ तो सिर्फ एक number ही है, यह और advanced level के question है, 99 को आप क्या लिख सकते हो, 100 minus 1, तो 99 की जगे 100 minus 1 करा, whole square था उपर, तो whole square लगा दिया, अब 100 को आप क्या मानोगे, a, 1 को b, तो यह क्या हो जाएगा, a minus b का whole square, और a minus b का whole square काय के बराबर होता है, a square minus 2ab plus b square के, a square याने 100 का square minus 2 into 100 into b याने 1 plus b square याने 1 का whole square, इसको solve करके हमको क्या मिल जाएगा, answer मिल जाएगा, तो ऐसे-एस equation पूछे जा सकते हैं, आपसे और कोई number दे देंगे, आपको 101 का whole square find करो, 101 के लिए आप क्या करोगे, 100 plus 1 का whole square करोगे, अब 100 को a मानोगे, 1 को b मानोगे, तो यह हो जाएगा, a plus b का whole square, जिसको आप लिखते हो, a square plus 2ab plus b square के form में है ना, पहली identity, a की value, 100 तो यह हो जाएगा, 100 का square, plus 2 into 100 into b कितना 1, plus b का whole square, याने 1 का whole square, solve करके answer मिल जाएगा, है ना, और क्या दिया हो सकता है, देखो, और कुछ ऐसा दिया हो सकता है, 2p plus 3 into 2p minus 3, है ना, इस टाइप में क्या करोगे, दो numbers हैं, सेम हैं, एक में plus, एक में minus, याने ऐसा दिया है, तो अगर 2p को a मानो, 3 को b मानो, तो ये a plus b, ये a minus b, a plus b into a minus b काय के बराबर होता है, a square minus b square के बराबर right, तो a माना था आपने 2p को, तो ये 2p का square, minus b माना था 3 को, तो ये 3 का square, ये 4p square minus 9, आपको answer मिल जाएगा, समझ में आरही हैं बाते, तो इस type से आपको बहुत अलग-अलग question पूछे जा सकते हैं, based on identities, तो आपको ध्यान रखने हैं, ये पहले तीनों identities, उसके बाद मैं और भी कुछ चीज़े पढ़ाऊंगी, तो ऐसे ही अगले lecture में और example solve करेंगे, हम NCRT के अगला example, till then, आप विजिट कर सकते हैं, हमारी official website, जो की है, magnetbrains.com, वहाँ आपको class 4 से लेके, class 12 तक सारे subjects के notes and video lectures, सभी कुछ available है, एक systematic manner में, बहुत easily, complete course के लिए आप जरूर अपग्रेड कर लीजिए, Magnet Brains Plus में, इसका price nominal सा है, with lots and lots of benefits, so keep studying and thank you so much for watching.